Hello dear students, welcome to my YouTube channel. कल अपने जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स की सीरीज शुरू की थी उसमें फर्स्ट टॉपिक डिस्कस कर लिया था ग्लाइकोलाइसिस, जिसके अंदर अपने देखा था कि ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल को अपने उससे दो मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड की फॉर्मेशन कर ली थी और वो जो ये प्रोसेस था ग्लाइकोलाइसिस वो साइटोप्लाज्म में संपन्न हुआ था। अब उससे आगे देखिए, आज अपने जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है krebs cycle. अपन जानते हैं, आपने ये पढ़ा भी होगा कि जो krebs cycle है वो माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में संपन्न होता है। ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस कहाँ हुआ था? साइटोप्लाज्म में, यानी कि कोशिका द्रव्य में। जबकि krebs cycle जो है वो कहाँ संपन्न होता है? माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में। तो इसका सिंपल सा मीनिंग ये है कि पहले अपने हेडिंग लिख देते हैं। आज अपने जो पढ़ रहे हैं वो है krebs cycle. अपने कल क्या देखा था? अपने ये देखा था कि ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल से आपने पायरुविक एसिड के दो मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन की थी, है ना। ये किया था ग्लाइकोलाइसिस में। और ग्लूकोज जो है ये सिक्स कार्बन का था और पायरुविक एसिड के आपने कितने मॉलिक्यूल बनाए थे? दो मॉलिक्यूल बनाए थे। और ये कितने कार्बन का था? थ्री कार्बन का था। ठीक है, ये कल देख चुके थे अपने ग्लाइकोलाइसिस के अंदर। अब ये पायरुविक एसिड जो है वो कहाँ पड़ा है? क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस जो है वो साइटोप्लाज्म में हुआ है, तो ये कहाँ पड़ा है? साइटोप्लाज्म में पड़ा है। ठीक है, अब krebs cycle में इस पायरुविक एसिड को एंटर करने के लिए सबसे पहले जाना होगा किसके अंदर? ये जाएगा साइटोप्लाज्म से किसके अंदर जाएगा? ये माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में जाएगा, क्योंकि krebs cycle जो है वो कहां पर संपन्न होना है? माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में संपन्न होना है। ठीक है, और माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में जब ये जाता है तो ये पायरुविक एसिड सीधा krebs cycle के अंदर एंटर नहीं कर सकता। सबसे पहले क्या होगा, इस पायरुविक एसिड का ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगा, ऑक्सीकारी विकार्बोक्सिलीकरण बोलते हैं उसको, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगा। अब देखो ये ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन क्या है। ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन का अलग अलग मीनिंग देखें तो ऑक्सीडेटिव मतलब ऑक्सीडेशन होगा, और ऑक्सीडेशन आप जानते हो या तो O2 को ऐड करना होता है या हाइड्रोजन को क्या करना होता है, हटाना होता है, निकालना होता है। तो यहां पर ऑक्सी, ऑक्सीडेटिव का जो मतलब है वो है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन।
यानी यहाँ से क्या होगी, इस पायरुविक एसिड से हाइड्रोजन जो है वो बाहर निकलेगी। और हाइड्रोजन को रिसीव करने आप जानते हो कौन आता है, NAD। यानी यहाँ अपने को क्या करना होगा, NAD से NADH2 की फॉर्मेशन करनी होगी। सेकंड, अगला वर्ड देखिए लिखा हुआ है कार्बोक्सिलेशन, और कौन सा, डीकार्बोक्सिलेशन। ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन इस प्रोसेस का नाम है। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब है इसमें से CO2 जो है वो बाहर जाएगी, यानी पायरुविक एसिड से एक कार्बन जो है वो क्या जाएगा, बाहर जाएगा। तो मतलब आगे जो अपने पास कंपाउंड बनेगा ये तीन कार्बन का है, तो अगला जो कंपाउंड बनेगा वो कितने कार्बन का बनेगा, दो कार्बन का बनेगा, और वही कंपाउंड आगे krebs cycle के अंदर एंटर करेगा। तो देखिए ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बना, कहाँ था, साइटोप्लाज्म में। कितने मॉलिक्यूल बने, दो मॉलिक्यूल। ये साइटोप्लाज्म से गया किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर, जहां krebs cycle के अंदर इसको एंटर होना था। लेकिन ये पायरुविक एसिड krebs cycle के अंदर एंटर नहीं हो सकता, इसको पहले एक और मीडिएटर प्रोडक्ट के अंदर मध्यवर्ती उत्पाद में बदलना होगा, जिसका नाम है एसिटाइल कोएंजाइम ए। ये इंटर करेगा किसके अंदर, krebs cycle के अंदर। और मैंने आपको बताया पायरुविक एसिड से एसिटाइल कोएंजाइम ए की जो फॉर्मेशन है, जो ये प्रोसेस है, उसको कहा जाता है ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। और इन दोनों का मीनिंग भी आपको मैंने बता दिया। ऑक्सीडेटिव का मतलब है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, यानी इससे हाइड्रोजन निकलेगी और उसको रिसीव करने आएगा निकोटिनामाइड एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड NAD। और देखो कितने मॉलिक्यूल हैं, दो मॉलिक्यूल हैं आपके पास, तो फिर कितने हाइड्रोजन के एटम निकलेंगे, दो ही हाइड्रोजन के जो है वो मॉलिक्यूल यहां से बाहर आएंगे। ठीक है, डीकार्बोक्सिलेशन, एक पायरुविक एसिड से एक कार्बन बाहर जा रहा है तो दो मॉलिक्यूल है, तो मतलब कितने कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेंगे, टू कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो यहां से बाहर जाएगी। इस प्रोसेस में ये जो आपके सामने लिखा हुआ है ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, वेरी इंपॉर्टेंट। इस प्रोसेस में टोटल पांच को फैक्टर जो है वो हेल्प करते हैं, पांच सहकारक जो है वो हेल्प करते हैं। उनके नाम याद करना बहुत मस्ट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला अभी बताया था NAD, जो क्या करेगा, यहां से जो हाइड्रोजन निकलेगी उसको रिसीव करने आएगा। और हाइड्रोजन कितने मॉलिक्यूल निकल रहे हैं, दो, तो कितने NAD use करोगे, दो। ठीक है, तो ये पहला फैक्टर को फैक्टर हुआ। सेकंड, यहां पर इस प्रोसेस में काम आते हैं मैग्नीशियम आयन। कौन काम आते हैं, मैग्नीशियम आयन। इनके जस्ट अपने को नाम याद होने चाहिए पांचों के पांचों के जो को फैक्टर हैं। थर्ड नंबर पर इस आएगा LA। इस LA का पूरा नाम है लिपोइक एसिड। ठीक है, फोर्थ नंबर पर अपने पास आएगा TPP, पूरा नाम थायमिन पायरोफॉस्फेट। और लास्ट में फिफ्थ नंबर पर जो अपने को याद रखना है वो है कोएंजाइम ए। आपसे अगर पूछा जाए एग्जाम में कि पायरुविक एसिड के ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन में हेल्प करने वाले या पार्टिसिपेट करने वाले पांच कोफैक्टर के नाम, तो वो ये पांच कोफैक्टर हैं जो इस काम में हेल्प करते हैं। एनएडी है, मैग्नीशियम आयन है, लिपोइक एसिड है, टीपीपी है, थायमिन पायरोफॉस्फेट इसका फुल फॉर्म है, और कोएंजाइम ए है। इन पांच फैक्टर की हेल्प से पायरुविक एसिड जो कितने कार्बन का था, तीन कार्बन का था, ये एसिटाइल कोएंजाइम ए जो कितने कार्बन का है, दो कार्बन का है, इसके दो मॉलिक्यूल्स में बदल जाता है। और यही एसिटाइल कोएंजाइम ए आगे किसमें प्रवेश करता है, krebs cycle के अंदर प्रवेश करता है। ठीक है, तो इस सभी को अपने एक समीकरण के रूप में लिख लेते हैं ऊपर से, जैसे ही अपने जो है एसिटाइल कोएंजाइम ए की एंट्री करवाएंगे krebs cycle के अंदर। ठीक है, तो देखो इसको नोट डाउन कर लेना स्टॉप करके वीडियो। देखो अब अभी मैंने आपको बताया कि अपने पास क्या था, पायरुविक एसिड था, और पायरुविक एसिड के कितने मॉलिक्यूल थे अपने पास, दो मॉलिक्यूल थे। कितने कार्बन का था, तीन कार्बन का था। ठीक है, इस पायरुविक एसिड का क्या होगा, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगा, और अपने पास क्या बना था, एसिटाइल कोएंजाइम ए बना है। ठीक है, कितने मॉलिक्यूल बनेंगे, दो ही मॉलिक्यूल बनेंगे, लेकिन कितने कार्बन का है, दो कार्बन का है। अब अभी अभी मैंने बताया था कि ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगा, तो देखो ऑक्सीडेटिव का मतलब तो मैंने आपको बताया था क्या होगा, H2 निकलेगी, तो दो मॉलिक्यूल हैं तो दो बार निकले, तो टू एन ए डी आएगा और टू N A D H two की फॉर्मेशन हो जाएगी। ये तो ऑक्सीडेशन हुआ। इस काम में हेल्प कौन से आयन करेंगे, मैग्नीशियम आयन करेंगे। ठीक है, सेकंड अभी अभी बताया था कि डीकार्बोक्सिलेशन होगा, तो मतलब CO2 बाहर जाएगी, एक मॉलिक्यूल से एक कार्बन गया तो ये दो मॉलिक्यूल आपके पास, तो कितने कार्बन जाएंगे, दो, तो यहां से दो मॉलिक्यूल किससे के बाहर चले जाएंगे, CO2 के। ठीक है, और बाकी जो कोफैक्टर हैं, दो तो हो ही गए एनएडी और एमजी, बाकी जो कोफैक्टर हैं उनको आप ऐसे एरो के साइन लगा के इसके अंदर इंटर करवा दोगे। कौन कौन से थे, लिपोइक एसिड था, कौन दूसरा कौन सा था, टीपीपी था, टीपीपी था, और तीसरा कौन था, कोएंजाइम ए था। ठीक है, तो ये है वो प्रोसेस जिसमें पायरुविक एसिड को एसिटाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट किया जाता है। अब एंजाइम बहुत सिंपल, अगर आपने ग्लाइकोलाइसिस को अच्छे से देखा है तो ये क्या हो रहा है, एनएडी से NADH2 बन रहा है। तो मैंने आपको बताया था आपको कुछ ही नहीं याद रखना, सिंपल आपको नाम याद रखना है क्या, डीहाइड्रोजिनेज। क्या याद रखना है? डीहाइड्रोजिनेज। तो ये एंजाइम हो गया। और इसके पहले क्या लग जाएगा? कौन सा डीहाइड्रोजिनेज हो जाएगा ये? ये हो जाएगा पायरुविक डीहाइड्रोजिनेज। और इस प्रोसेस को कहा जाता है ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, जिसमें पायरुविक एसिड जो है वो एसिटाइल को एंजाइम ए में कन्वर्ट हो जाता है। और अब यहां से शुरू होता है krebs cycle. कौन सा चक्र? क्रेब्स चक्कर। अब क्रेब्स चक्कर के बारे में थोड़ी सामान्य जानकारी जो देखो, नाम से पता लग रहा है क्रेब्स, तो इसको किसने दिया था? एच ए क्रेब्स ने इसके बारे में बताया था। इसी ने इस पूरे साइकिल के अंदर होने वाली जो केमिकल रिएक्शंस हैं, बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं, उनके बारे में जानकारी दी थी। इस साइकिल का एक और भी नाम है, इसको सिट्रिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं, सिट्रिक अम्ल चक्र भी कहा जाता है। उसका रीजन ये है कि जैसे ही ये acetyl coenzyme A Krebs cycle के अंदर इंटर करता है तो अपने पास जो फर्स्ट परमानेंट प्रोडक्ट बनता है, पहला स्थायी उत्पाद बनता है, वो सिट्रिक एसिड बनता है, इसलिए इसको सिट्रिक अम्ल चक्र भी कहते हैं। ठीक है, तीसरा, इसको टीसीए, पूरा नाम ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल भी बोलते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये सिट्रिक एसिड जो है इसके अंदर तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप होते हैं, सी ओ ओ एच जो है इसके तीन ग्रुप है, तीन बार है ये सी ओ एच इसके अंदर सिट्रिक एसिड की स्ट्रक्चर में, इसलिए इसको T C A tri carboxylic acid cycle भी कहा जाता है। तो ये तो बेसिक सी जानकारी थी krebs cycle के बारे में। अब क्योंकि मैंने बताया कि एच ए क्रेब्स ने कंप्लीट जानकारी दी थी इसके बारे में, पूर्ण रूप से बताया था, सभी बायोकेमिकल जो रिएक्शंस पढ़ेंगे अपने दस चरण जो पढ़ेंगे उनके बारे में इसने डिटेल में बताया था और उन्हीं को अपने यहाँ साइकिल के रूप में ड्रॉ करेंगे। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, फिर अपने आगे करते हैं। ठीक है, अब देखिए आगे। अब यहाँ पर अपने को, क्योंकि मैंने आपको बताया कि टोटल दस स्टेप हैं, तो सिंपल सी बात है, जब दस स्टेप की बात कर रहे हैं तो आपको दस ही तो कंपाउंड याद रखने हैं जो इसके अंदर बनेंगे, दस ही तो वो मैटर जो सब्सटेंस है वो उनके नाम याद रखने हैं, और दस ही टोटल प्रोसेस हैं, दस ही चरण हैं टोटल। तो दस चरणों में क्या-क्या होगा, किसमें वाटर का मॉलिक्यूल यूज होगा, कहाँ वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, कहाँ सी ओ टू बाहर निकलेगी, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रोसेस जो हैं उनको याद रखने के लिए सबसे पहले मैं वो तरीका बताता हूं आपको। अगर वो आपको पहले उसको अच्छे से समझना है, दस के दस जो कंपाउंड हैं उनके नाम आपको सीक्वेंस में याद होने चाहिए, और ये एक दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे तो आसानी से याद हो जाते हैं।
उसके बाद जो प्रोसेस है, हर एक स्टेप में क्या क्या हो रहा है उसके लिए भी एक ट्रिक है, तो उसको अपने यूज करते हुए सारी डिटेल समझेंगे। सबसे पहले मैं जो कंपाउंड बनेंगे, सारे के सारे सब्सटेंस बनेंगे, उनके बारे में लिख रहा हूं। अपने जो स्टार्टिंग करेंगे वो करेंगे ऑक्सैलो एसिटिक एसिड से। एक बार इंक रिफिल कर लें, फिर आगे करते हैं। पहला जो कंपाउंड अपने पास वो है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है। पहले अपने सीक्वेंस में उनको याद कर रहे हैं, सारे प्रोसेस देख देखेंगे किस किस प्रोसेस में किस स्टेप में क्या क्या करना है अपने को, फिर अपने उस साइकिल को कंप्लीट ड्रॉ करेंगे। तो साइकिल को समझने से पहले ये समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। पहला है oxalo acetic acid. Second number जो दूसरा है वो है सिट्रिक एसिड, ठीक है। थर्ड नंबर पर जो है वो अपने पास है cis aconitic acid, cis aconitic acid. Fourth number पर जो है वो है आइसोसिट्रिक एसिड। फिफ्थ नंबर पर जो है वो है ऑक्सैलो सक्सिनिक एसिड। सिक्स नंबर पर है alpha ketoglutaric acid. Seven number पर है succinyl coenzyme A. Eighth number पर है सक्सिनिक एसिड। नौ नंबर पर है फ्यूमेरिक एसिड और दस नंबर पर है मैलिक एसिड। तो ये पहले वो दस कंपाउंड हैं जिनके जो आपको ऐसे सीक्वेंस सीक्वेंस में याद होने चाहिए। इनके लिए कोई भी ट्रिक आप खुद बना सकते हो सिंपल याद रखने के लिए। देखो नाम तो आपको याद ही करने पड़ेंगे ये, हाँ सीक्वेंस के लिए आप कोई ना कोई इसके लिए ट्रिक यूज कर सकते हो। जैसे आप सिंपल लिख सकते हो, देखो इसके पहले दो वर्ड लेते हैं अपने, तो लिखा ओ ए, ठीक है। उसके बाद इसका पहला वर्ड तो सी से बना देंगे चैंपियन, ओ ए चैंपियन, यहाँ सिस लिखा हुआ है तो सिस्टर आ जाएगा, ओ ए चैंपियन सिस्टर। तो ये एक अपने पास सेंटेंस सा बन गया, ओ ए चैंपियन सिस्टर। तो यहाँ से oxalo acetic acid, C for citric acid, cis for cis aconitic acid. उसके बाद ये आइसोसिट्रिक है तो यहाँ आ जाएगा आई, ठीक है।
उसके बाद देखो अगला जो है वो ऑक्जेलो सक्सिनिक एसिड है, तो इसको दोनों वर्ड ये ले लो, ओ और एस, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखो आई ऑल्सो, तो इसको अंडरलाइन कर लो, तो यानी कि आपको तो सिंपल याद रखना है, तो आप ओ एस मतलब ऑक्जेनो सक्सिनिक एसिड आपके पास आई ऑल्सो। उसके बाद देखो अल्फा है तो अल्फा ए से शुरू होता है, ठीक है, आई ऑल्सो ए। उसके बाद देखो ये सेम है दोनों एस यू एस यू, लेकिन याद रखना है कि पहले कौन आता है, को एंजाइम ए। तो यहाँ मैं सिंपल याद रखने के लिख देता हूँ टू वर्ड। टू का मतलब आपको एस यू एस यू कितनी बार याद रखना है, दो बार, पहले को एंजाइम ए और फिर सक्सिनिक एसिड, और लास्ट में आप लिख लेना फुलिश मैन, ठीक है। तो ये एक सिंपल सी ट्रिक है, कुछ वैसे काम की ज़्यादा नहीं है। सिंपल आपको ये हेल्प करेगी कि सीक्वेंस याद रखने में हेल्प करेगी, कंपाउंड के नाम तो आपको एजिट याद होने चाहिए, ठीक है। ओ ए मतलब oxaloacetic acid, citric acid, cis aconitic acid, isocitric acid, O S पढ़ना है आपको oxalosuccinic acid, alpha ketoglutaric acid. Two का मतलब है एस यू एस यू दो बार, तो पहले सक्सिनिल कोएंजाइम ए आएगा, फिर सक्सिनिक एसिड, फ्यूमेरिक एसिड फुलिश से और मैन से हो जाएगा मैलिक एसिड, ठीक है। अब देखो जो प्रोसेस होंगे, जो स्टेप में क्या क्या होगा उनके बारे में एक जो ट्रिक है ये बहुत काम की है, वेरी इंपॉर्टेंट। ये है अपने पास सी डी रोडो पोहो, सी डी रोडो पोहो। अब ये बहुत ध्यान से आपको देखना है यहां पर, और ये जो है यहां पर मैं जो है ये स्टार लगा देता हूं, स्टार का मतलब आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। देखो पहला चरण जो होगा वो है सी। सी का मतलब है कंडेंसेशन। कंडेंसेशन का मतलब है कि संघनन करना है। संघनन का मतलब होता है कि नहीं दो चीजों को जोड़कर एक सिंगल प्रोडक्ट की जो है वो फॉर्मेशन की जाएगी यहां पर, ठीक है। तो आपको पता लगेगा वहां भी क्या किया आपने, कंडेंसेशन कैसे हुआ, दो सब्सटेंस को जोड़कर एक सिंगल प्रोडक्ट की फॉर्मेशन की जाएगी यहां पर, ठीक है। उसके बाद देखो ये जो डी लिखा है इसका मतलब है डीहाइड्रेशन, और डीहाइड्रेशन का मतलब क्या है, यहां पर अपने को सेकंड स्टेप में जल का अणु जो है, वाटर का मॉलिक्यूल जो है वो उसको बाहर करना है, डीहाइड्रेट करना है इसको, ठीक है। थर्ड नंबर पर आर जो लिखा है इसका मतलब है रिहाइड्रेशन, और रिहाइड्रेशन मतलब दोबारा हाइड्रेट करना है, तो यहां पर अपने क्या करेंगे, वाटर का मॉलिक्यूल जो है वो यहां पर प्लस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट तीसरे नंबर पर ओ लिखा है तो इसका मतलब है ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन का मतलब मैंने आपको बताया था, ऑक्सीडेशन जहां वर्ड आएगा वहां पर अपने को NAD से NADH2 की फॉर्मेशन करनी है, सिर्फ एक जगह को छोड़कर, वहां कुछ और आएगा तो अपने आगे बताएंगे। O से ऑक्सीडेशन तो मतलब यहां पर आपको क्या करना है, NAD से NADH2 की फॉर्मेशन करनी है। फिर अगला डी, मतलब डी कार्बोक्सीलेशन है, इसका मतलब डी कार्बोक्सीलेशन, यानी कि यहां पर अपने को CO2 जो है उसको क्या करना है, बाहर निकालना है, डी कार्बोक्सीलेशन करना है अपने को। अब यहां पर O, O के ऊपर क्या लगाया हुआ है, स्टार। तो स्टार का मतलब यह है कि यहां पर O को भी पढ़ोगे और इसी के साथ आप किसको पढ़ोगे, D को दोबारा पढ़ोगे। यानी कि यहां आपको दो काम करने हैं, कौन कौन से, आपको ऑक्सीडेशन करना है और सेकंड आपको क्या करना है, डीकार्बोक्सीलेशन करना, करना है। यानी कि क्या क्या करोगे, NAD से तो बनाओगे NADH2 और एक आप CO2 को यहां पर क्या करोगे, बाहर निकालोगे, ठीक है। उसके बाद अगला, इस P का मतलब है फॉस्फोराइलेशन, और फॉस्फोराइलेशन में आपने क्या करना है, आपको जीडीपी से जीटीपी बनानी है। एडीपी से एटीपी बनाते हैं आप आए हैं, लेकिन यहां कौन यूज होगा, यहां जीडीपी आएगी, ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट, और उसे क्या बनाना है, जीटीपी बनाना है। और एक जीटीपी जो है वो एक एटीपी के इक्वल ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट वापिस से ओ आया है तो इसका मतलब वही जो पहले किया था ऑक्सीडेशन। यहां सबसे खास बात, इससे पहले जितने भी ऑक्सीडेशन पढ़े आपने, आपने जो हाइड्रोजन निकली थी उसको एनएडी ने रिसीव किया था और NADH2 बनाया था। लेकिन इस प्रोसेस में ऑक्सीडेशन जब होगा तो रिसीव करने का काम जो है वो कौन करेगा, FAD करेगा। यानी कि निकोटिनामाइड की जगह कौन आ जाएगा, फ्लेविन आ जाएगा। और आगे तो वही है एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, और FAD से क्या बनेगा, FADH2 बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद H, और H का मतलब क्या है, हाइड्रेशन, और हाइड्रेशन का मतलब होता है वापिस से वाटर का मॉलिक्यूल क्या कर देना है, प्लस कर देना है, ठीक है। और लास्ट O का फिर वही मीनिंग है, O फॉर ऑक्सीडेशन, और यहां फिर से NAD आएगी और NADH2 की फॉर्मेशन होगी। तो ये पूरे के पूरे वो दस, दस स्टेप हैं। ये फर्स्ट में होगा, ये सेकंड में होगा, ये थर्ड में, ये फोर्थ में, ये फिफ्थ में, ये सिक्स्थ में, ये सेवन्थ में, ये एट्थ में, ये नाइन्थ में और ये टेंथ में। सबसे पहले 15-20 मिनट के लिए आपको इनकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। आपको ये पूरे के पूरे 10 कंपाउंड इसी सीक्वेंस में, जिसकी हेल्प थोड़ी सी ये ट्रिक कर सकती है, हो सकता है आपको, आपको ये नहीं अच्छी लगती तो आप खुद की ट्रिक बनाइए। हमेशा जब खुद की ट्रिक बनाओगे तो वो ज़्यादा याद रहेगी आपके, ठीक है। तो ये याद होने चाहिए। उसके बाद आपके ये जो स्टेप्स हैं किस किस स्टेप में अपने को क्या क्या करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एंजाइम की नाम की टेंशन मत लीजिए, एंजाइम के नाम तो मैं आपको जब साइकिल करवाऊंगा तो साइकिल में ही एंजाइम के नाम आपको ऑटोमेटिक ही याद हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वो दस स्टेप हैं जिसमें सबसे पहले कंडेंसेशन किया जाएगा, जिसके अंदर दो सब्सटेंस को जोड़कर एक सिंगल प्रोडक्ट की फॉर्मेशन करेंगे। अपने देखेंगे अभी डी डिहाइड्रेशन मतलब वाटर को बाहर निकालेंगे, आर मतलब रिहाइड्रेशन वाटर को जोड़ेंगे, ओ फॉर ऑक्सीडेशन यानी एनएडी से NADH2 की फॉर्मेशन करेंगे, डी फॉर डिकार्बोक्सिलेशन यानी माइनस करेंगे किसको, CO2 को बाहर निकालेंगे, ओ और स्टार लगाए तो इकट्ठा पढ़ना है ऑक्सीडेशन डीकार्बोक्सिलेशन, मतलब एनएडी से NADH2 बनाएंगे और CO2 को बाहर करेंगे। फिर P for phosphorylation यानी जीडीपी से जीटीपी बनाएंगे, O for oxidation यानी FAD से FADH2 बनाएंगे। ये याद रखना है। आठवें नंबर पर जो O आएगा वहां NAD से NADH2 नहीं बनाना, FAD से FADH2 बनाना है। H for hydration, water को ऐड करेंगे, O for oxidation NAD से NADH2 बनाएंगे। तो इसको नोट कीजिए, उसके बाद अपने इसको कंप्लीट साइकिल की फॉर्म में देखते हैं। इसको नोट कर लीजिए आप, स्टॉप करके वीडियो, फिर अपने आगे देखते हैं, ठीक है। देखिए अब आगे देखो भाई, ये एसिटाइल को एंजाइम ए, कितने मॉलिक्यूल, दो मॉलिक्यूल, और कितने कार्बन का कंपाउंड है, दो कार्बन का। तो इसका मतलब एक साइकिल के अंदर एक एसिटाइल को एंजाइम ए एंटर करेगा और कितने मॉलिक्यूल हैं, दो। तो मतलब आप ये कह सकते हो कि ये क्रेब्स चक्कर जो है वो कितनी बार चलेगा, दो बार चलेगा। अपने एक एक मॉलिक्यूल लिखेंगे और बाद में जब एटीपी काउंट करेंगे तो वहां पर अपने सबको डबल डबल कर लेंगे, ठीक है। तो देखो ये एसिटाइल को एंजाइम ए ये एंटर करेगा किसके अंदर, krebs cycle में, और इसको सबसे पहले रिसीव करेगा जो वो है ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, जिसको अपने पहले नंबर पर कंपाउंड लिखा था, ठीक है। इसका पूरा नाम मैं लिख देता हूं एक बार, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। ये ऑक्जेलो एसिटिक एसिड जो है ये फोर कार्बन का कंपाउंड है। कितने कार्बन का है, चार कार्बन का। कैसे चार कार्बन का है वो जब अपना साइकिल पूरा होगा तो आपको पता लग जाएगा, ठीक है। इससे जो पहला प्रोडक्ट बनता है वो बनता है सिट्रिक एसिड, और ये होता है छह कार्बन का। अब आप खुद देखो ये कितने कार्बन का है, टू कार्बन, ये कितने का है, फोर, और जब दोनों कंडेंसेशन करें, कंडेंसेशन होगा इनका, संघनन होगा, तो छह कार्बन का कंपाउंड बनेगा आपके पास सिट्रिक एसिड, जिसको आपने इधर दूसरे नंबर पर लिखा हुआ था। अब एंजाइम कौन बन रहा है, सिट्रिक, तो एंजाइम का नाम जो है वो यहां पर हो जाएगा सिट्रे, सिट्रेट सिंथेटेज, यानी किसका सिंथेसिस हो रहा है, किसका संश्लेषण, किसका निर्माण हो रहा है, सिट्रिक का, तो एंजाइम का नाम हो जाएगा सिट्रेट सिंथेटेज। तो कोई दिक्कत नहीं है याद रखने में इसको, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे, ये अपना स्टेप नंबर हुआ कौन सा, फर्स्ट, जिसमें अपने कंडेंसेशन किया है फोर कार्बन के कंपाउंड के साथ दो कार्बन का एसिटाइल कोएंजाइम में जो है उससे अपने सिट्रिक एसिड की फॉर्मेशन की है। लेकिन यहाँ ये ध्यान रहे कि यहाँ देखो आप कोएंजाइम ए लगा हुआ है, तो यहाँ तो कहीं कोएंजाइम ए नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि इस एसिटाइल कोएंजाइम ए ने अपने दोनों कार्बन किसको दे दिए, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड को, और कितने कार्बन का कंपाउंड बन गया, सिक्स कार्बन का। तो ये जो कोएंजाइम ए है वो यहां से क्या चला जाएगा, बाहर चला जाएगा। एक तो आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट सेकंड, उसके बाद जब अपने सिट्रिक एसिड से बनाया था तो क्या बनाया था, तीसरा कंपाउंड इधर कौन सा लिखा था अपने, तीसरा कंपाउंड अपने यहां पर लिखा था सिस एकोनिटिक एसिड, ये लिखा था। ये भी छह कार्बन का कंपाउंड होता है, ठीक है। और सिस एकोनिटिक एसिड जो है, तो ये वर्ड देखिए एकोनिटिक, तो यहां से एंजाइम याद रह जाएगा आपका, कौन सा एंजाइम है, एकोनिटेज एंजाइम, यानी कि सिट्रिक एसिड जो है वो सिस एकोनिटिक एसिड में बदल जाता है, कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में, एकोनिटेज की। और इस काम में इसकी हेल्प करते हैं फेरस आयन जो है, ठीक है। अब आइए स्टेप पर देखो, पहला कंडेंसेशन था, सेकंड कौन सा था, डी फॉर डीहाइड्रेशन, मतलब क्या करना है, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकालना है। तो आपको यहां पर सिंपल क्या कर देना है, जल का अणु बाहर निकाल देना है। वो जो बताया था वो बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है आपकी इस प्रोसेस में। तो ये हुआ कौन सा स्टेप, स्टेप नंबर सेकंड, ठीक है। उसके बाद ये सिस एकोनिटिक एसिड जो है, ये अगला जो कंपाउंड था अपने पास वो था आइसोसिट्रिक एसिड, ये भी छह कार्बन का है और मॉलिक्यूल तो एक एक लिखेंगे तो जब दो बार करेंगे तो वो दो बार हो जाएगा। तो ये आइसोसिट्रिक एसिड, ये फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ नंबर पर अपने इधर कंपाउंड जो लिखा था वो आइसोसिट्रिक एसिड लिखा हुआ था, ठीक है। एंजाइम सेम आएगा जो ऊपर था, एकोनिटेज, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या होगा, वही आयन भी हेल्प करेंगे, Fe plus plus ion. अब देखो तीसरा स्टेप में क्या लिखा था आपने, पहले में कंडेंसेशन यहां हो गया, सेकंड में डी, डी का मतलब डिहाइड्रेशन, तो वाटर को बाहर निकाल दिया। फिर तीसरे नंबर पर क्या था, आर, आर फॉर रिहाइड्रेशन, मतलब क्या करना है, यहां पर वाटर का अणु जो है, जल का मॉलिक्यूल जो है वो वापिस से अंदर एंटर होगा। तो ये आपका कौन सा स्टेप हुआ, ये हुआ थर्ड नंबर स्टेप, ठीक है। उसके बाद देखो अगला जो पांचवा आपने कंपाउंड लिखा था वो लिखा था ऑक्सैलो succinic acid, oxalosuccinic acid. और जब आपने ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड लिखा था यहां पर, तो ये भी छह कार्बन का है और कितने मॉलिक्यूल तो वो दिक्कत नहीं है क्योंकि एक एक ही कर रहे हैं अभी। तो ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बना, ये छठा नंबर पर अपने इधर लिखा हुआ था, ठीक है, sorry one two three four fifth number पर लिखा हुआ था। अब देखो प्रोसेस क्या होगा, सी हो गया, डी हो गया, आर हो गया, और उसके बाद क्या था, ओ, ओ मतलब ऑक्सीडेशन, सी डी रो डो, आर ओ था, तो ओ फोर क्या करना है, ऑक्सीडेशन। और ऑक्सीडेशन का मतलब आपको बताया था क्या करना होता है आपको, एन ए डी से N A D H two की फॉर्मेशन होगी यहां पे, ठीक है। और एंजाइम तो आप, अगर आपने ग्लाइकोलाइसिस बहुत अच्छे से किया है, ये बहुत अच्छे से समझा है, तो एंजाइम में तो फिर दिक्कत नहीं है याद रखने में, क्योंकि जब भी ये होता है तो आपको क्या लगाना है, डीहाइड्रोजिनेज लगाना है। और इससे पहले कौन सा प्रोडक्ट, ऊपर वाला, तो आइसो सिट्रिक डीहाइड्रोजिनेज, ये एंजाइम का नाम हो जाएगा। और ये स्टेप नंबर कौन सा हुआ, फोर। अब यहां पर सिंपल लिखता जा रहा हूं, देखो यहां क्या किया है, कंडेंसेशन किया है सी, ठीक है। यहां क्या किया है, डी मतलब डिहाइड्रेशन किया है, यहां आर किया है मतलब रिहाइड्रेशन किया है, यहां ओ किया है तो मतलब ऑक्सीडेशन किया है, ठीक है। उसके बाद देखिए आगे, अब ये जो ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड है, ये अगला जो छठे नंबर पर अपने लिखा था उसमें चेंज होगा, जो था अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड। अब सबसे इंपॉर्टेंट देखो, सी डी रो आर ओ, उसके बाद डी था, अगला जो स्टेप था डी फॉर डी कार्बोक्सिलेशन। तो सिंपल है, यहां पर क्या होगा, सी ओ टू जो है वो बाहर चली जाएगी। क्या बाहर चली जाएगी, सी ओ टू, यानी डी कार्बोक्सिलेशन होगा इस स्टेप के अंदर। तो आप खुद देखिए ये जो है ये कितने कार्बन का कंपाउंड है, छह कार्बन का। तो इसका मतलब आपके पास अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड कितने कार्बन का कंपाउंड बनेगा, पांच कार्बन का। और वेरी इंपॉर्टेंट, छोटे क्वेश्चन में पूछा जाता है krebs cycle में बनने वाले पांच कार्बन के कंपाउंड का नाम लिखो। पूरे साइकिल में ये एक ही है जो पांच कार्बन का कंपाउंड है और नाम क्या है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड। एंजाइम बड़ा सिंपल है, देखो सी ओ टू किससे निकल रही है, इससे तो निकल रही है ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड से, और सी ओ टू बाहर निकल रही है तो एंजाइम क्या हो जाएगा, डीकार्बोक्सिलेज। एंजाइम का नाम हो जाएगा डीकार्बोक्सिलेज, और जिससे निकल रही है वो पहले आ जाएगा ऑक्सैलोसक्सिनिक डीकार्बोक्सिलेज। तो ये एंजाइम का नाम हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। स्टेप नंबर हो गया है अपना पांच, और यहां पर अपने किया क्या है, डी, डी मतलब डी कार्बोक्सिलेशन किया है, ठीक है। उसके बाद अगला, इस अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड से बनेगा Succinyl coenzyme A. Next जो है अगला, अब मुझे एक बात बताओ, देखो सी हो गया, डी हो गया, आर हो गया, ओ हो गया और डी हो गया, और उसके बाद क्या था, ओ लिखा था और ओ पर स्टार लगाया था, ऐसे ऐसे करके ओ पर क्या लगाया था, स्टार लगाया था। और इसका मतलब क्या था, ऑक्सीडेशन भी करना है और डीकार्बोक्सिलेशन भी करना है। तो देखो दो प्रोसेस होंगे यहां पर, एक तो यहां से CO2 जो है वो बाहर चली जाएगी क्योंकि डीकार्बोक्सिलेशन करना है, तो इसका मतलब ये पांच कार्बन का है तो ये कितने कार्बन का बनेगा, चार कार्बन का बनेगा, कोई दिक्कत नहीं। अब आपसे एग्जाम में क्या पूछेगा, सिट्रिक एसिड साइकिल में बनने वाले पहले चार कार्बन के कंपाउंड का नाम, तो क्या है, सक्सिनिल कोएंजाइम ए है। सेकंड, क्योंकि यहां पर ओ ऑक्सीडेशन भी तो हो रहा है, तो ऑक्सीडेशन होगा तो क्या करना है आपको, NAD से NADH2 की फॉर्मेशन करनी है। तो देखो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल दी तो डीकार्बोक्सिलेशन हो गया, NAD से NADH2 बना दिया तो ऑक्सीडेशन हो गया। तो एंजाइम का नाम बड़ा सिंपल है, देखो जब भी ये काम होता है तो क्या लगाना है, डीहाइड्रोजिनेज लगाना है, और इससे पहले क्या आ जाएगा, अल्फा कीटोग्लूटेरिक डीहाइड्रोजिनेज। एक चीज रहेगी, देखो क्या, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, यहां कहीं भी कोएंजाइम ए नहीं है ना, जबकि यहां देखो सक्सिनिल कोएंजाइम ए, तो इसका मतलब आप यहां पर इसके अंदर ऐड करोगे क्या, कोएंजाइम ए। तो ये कौन सा नंबर अपना स्टेप हो गया, फोर्थ हो गया, फिफ्थ हो गया, और ये हो गया अपना कौन सा नंबर, सिक्स नंबर स्टेप। ठीक है, जिसके अंदर अपने क्या किया, ओ के ऊपर स्टार लगा है तो इसका मतलब ऑक्सीडेशन डीकार्बोक्सिलेशन करना है, तो यहां पर अपने ऑक्सीडेशन भी कर लिया, NAD से NADH2 बना दिया, और डीकार्बोक्सिलेशन भी कर लिया, मतलब CO2 को क्या कर दिया, बाहर कर दिया। यहां कोएंजाइम ए लगा है तो इसका मतलब कोएंजाइम ए एंटर हुआ है इसके अंदर, तो ये एंट्री करवा दी कोएंजाइम ए की। एंजाइम जब भी ये काम होता है तो डीहाइड्रोजनेज और उससे पहले पहले वाले प्रोडक्ट का नाम लिख देते हैं। ठीक है, ये हुआ स्टेप नंबर अपना सिक्स। उसके बाद देखिए आगे, ये सक्सिनिल कोएंजाइम ए जो है ये अब बदलेगा सक्सिनिक एसिड के अंदर। तो पहला काम तो आप यहां से ये देख लो, देखो succinyl coenzyme A succinic acid, तो यहां से जो कोएंजाइम अंदर इंटर हुआ था ना वो क्या चला जाएगा, सॉरी वो क्या चला जाएगा, बाहर चला जाएगा। पहला काम तो यही हुआ। अब आइए जो वहां स्टेप लिखवाए थे, तो देखो क्या लिखा था, सी डी रो डो, यहां तक हो गया। अब था पोहो, पी मतलब पी फॉर क्या करना था, फॉस्फोराइलेशन, और फॉस्फोराइलेशन में बताया था क्या करना था, जीडीपी से क्या बनानी थी? जीटीपी बनानी थी। ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट से ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट बनानी थी, ये बना दी, ठीक है। एंजाइम, यहां वाला एंजाइम याद रखोगे, इसका नाम है थायोकाइनेज। बाकी एंजाइम तो साथ साथ वैसे ही याद हो रहे हैं, इस एंजाइम को आप याद रखोगे, इसका नाम है थायोकाइनेज। और ये आपका स्टेप कौन सा हो गया है? पी वाला, यानी फॉस्फोराइलेशन करवा दिया आपने यहां पर, और साथ ही साथ आपने स्टेप नंबर कर लिया है कौन सा? सेवन, ठीक है। तो तीन स्टेप बचे हैं अब आपके पास। अब ये सक्सीनिक एसिड जो है ये बदलेगा फ्यूमेरिक एसिड के अंदर। किसके अंदर बदलेगा? फ्यूमेरिक एसिड के अंदर, ठीक है। अब देखो सी डी रोडो पोहो, पी के बाद ओ आना है तो यहां पर ऑक्सीडेशन होगा, और ये स्टेप नंबर कौन सा है? आठवां। और आठवें के बारे में बताया था कि जब यहां पर ऑक्सीडेशन होगा तो H2 जो निकलेंगे उसको रिसीव करने NAD नहीं आएगा, कौन आएगा? FAD आएगा। तो यहां पर आपके FAD से किसकी फॉर्मेशन होगी? FADH2 की फॉर्मेशन होगी। अब सबसे खास बात, जब ये काम होता है तो एंजाइम तो दिक्कत ही नहीं है कोई, बच्चे समझदार है हमारे, डीहाइड्रोजिनेज, और उससे पहले क्या लगा देना है? सक्सीनिक डीहाइड्रोजिनेज। तो ये स्टेप नंबर कौन सा हुआ? एट। उसके बाद ये फ्यूमेरिक एसिड जो है, अगला जो प्रोडक्ट अपने पास था वो है मैलिक एसिड। कौन सा था? Malic acid. अब देखो एक चीज और देख लो, ये पांच कार्बन का है तो यहाँ कार्बन को कुछ नहीं किया अपने, तो ये भी कितने कार्बन, ये सॉरी ये पांच का था, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड निकाली थी तो ये चार कार्बन का बना था। अब सारे ही चार कार्बन के बनेंगे यहाँ तक, क्योंकि अपने कार्बन डाइऑक्साइड को ना तो ऐड कर रहे हैं और ना ही बाहर निकाल रहे हैं। तो ये ये भी चार कार्बन का है, ये फ्यूमेरिक एसिड भी कितने कार्बन का है? चार का। और ये जो था ये तो चार कार्बन किधर गया, हाँ ये रहा, ये भी कितने कार्बन का है? चार कार्बन का है, ठीक है। अब देखो मैलिक एसिड और स्टेप नंबर आ गया नौ। अब नौ में याद करो क्या लिखा था स्टेप नंबर में, सी डी रोडोपोहो, एच आएगा यानी कि, तो एच आएगा तो क्या किया था? हाइड्रेशन, मतलब जल के अणु को आपने यहां पर इंटर करना है, प्लस करना है, ऐड करना है, और एंजाइम का नाम इससे बनेगा फ्यूमेरिक जो है, तो इससे बन जाएगा फ्यूमरेज। एंजाइम का नाम क्या हो जाएगा? फ्यूमरेज हो जाएगा, ठीक है। तो फ्यूमेर, फ्यूमेरिक से क्या बन गया? मैलिक। स्टेप नंबर कौन सा हुआ? नौ, और नौ में हाइड्रेशन किया था तो मतलब वाटर को ऐड कर दिया। अब आया लास्ट स्टेप जिसमें मैलिक एसिड चेंज हो जाएगा ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में। अब देखो सी डी रोडोपोहो, ओ, ओ फॉर ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन आप मेरे प्यारे बच्चे जानते ही हैं, एन ए डी से क्या बनाना है? N A D H two बनाना है, और एंजाइम कोई दिक्कत ही नहीं है, डीहाइड्रोजिनेज। और कौन सा डीहाइड्रोजिनेज? मैलिक डीहाइड्रोजिनेज, ये एंजाइम का नाम हो जाएगा। और ये स्टेप नंबर कौन सा हो गया? दसवां। तो देखो सी D R O D O P O H और ओ, सी डी रोडोपोहो, ये पूरे के पूरे जो है वो प्रोसेस हो रहे हैं। पूरा साइकिल नहीं बना वो बोर्ड की थोड़े छोटे होने के कारण, तो इजीली आप, मुझे लगता है कि इसमें अब आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको सबसे पहले क्या करना है, 10 के 10 जो कंपाउंड है उनके सीक्वेंस में नाम, वो ट्रिक अगर यूज लेना चाहो तो उसे याद होने चाहिए। स्टेप्स के नाम जो हैं 10 के 10, सी से लेकर लास्ट वाले ओ तक, वो मस्ट हैं आपको याद करने। वो अच्छे से याद होंगे तो इसको बनाने में कोई प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगी, ठीक है। तो ये हुआ अपना krebs cycle. अब अपने इसमें एटीपी देख लेते हैं कि टोटल कितने एटीपी जो हैं उसकी फॉर्मेशन होगी। लेकिन उससे पहले देखो, जहां जहां ऑक्सीडेशन हो रहा है, सबसे पहली बात एक चीज रहेगी, वाटर के मॉलिक्यूल्स कहीं ऐड करने और बाहर निकालने जो हैं वो भी पेंडिंग है। कुछ जगह तो अपने कर लिया, अब बाकी देखो कैसे लिखोगे जब ये बनाओगे साइकिल। जहां जहां क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, वहां वहां वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा। क्यों निकलेगा ये आपको समझ आएगा कब, जब अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम करेंगे। वहां आप ये देखोगे कि जब NADH2, जैसे मान लो NADH2 की बात करूं मैं, NAD से NADH2 बना जो है वो NADH2 जब वापस टूटेगा NAD में तो दो हाइड्रोजन आयन 2H प्लस आयन वो अपने छोड़ेगा, और उन 2H प्लस आयन को लेकर हाफ ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल या ऑक्सीजन का एक एटम सिंगल O जो है वो मिलकर और दो इलेक्ट्रॉन लेकर जल की फॉर्मेशन करेंगे। वो अपने वहां समझाऊंगा मैं आपको, लेकिन यहां सिंपल आपको क्या देखना है, जहां जहां ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी जहां जहां NAD से NADH2 बन रहा है, FAD से FADH2 बन रहा है, वहां वहां आपको वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल देना है। तो देखो कहां कहां हो रहा है ये काम, यहां हो रहा है तो यहां पर वाटर का मॉलिक्यूल क्या कर दो, बाहर कर दो। यहां भी हो रहा है तो यहां भी वाटर का मॉलिक्यूल क्या जाएगा, बाहर जाएगा। और देखो यहां हो रहा है, यहां भी वाटर का मॉलिक्यूल क्या जाएगा, बाहर। यहां भी हो रहा है तो यहां वाटर का मॉलिक्यूल क्या जाएगा, बाहर जाएगा। पूरे सिट्रिक एसिड के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक जगह वाटर का मॉलिक्यूल ना तो इंटर होगा ना बाहर होगा, बाकी सभी जगह आपको अल्टरनेट रखना है। देखो कैसे, यहां कुछ नहीं होगा, यहां CO2 निकल रही है ना, तो यहां जल का अणु ना तो इंटर करेगा और ना ही क्या जाएगा बाहर। अब बाकी सारा देख लो, यहां से शुरू करते हैं मैंने, तो यहां भी ऑक्सीडेशन हो रहा है, देखो NAD से NADH2 बन रहा है, तो यहां भी जल का अणु जो है वो क्या निकलेगा, बाहर निकलेगा। और कितने, क्योंकि दो मॉलिक्यूल हैं तो वो दो निकलेंगे, वो मैंने लिखने की कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपने दो मॉलिक्यूल यहां चलो लिख दो, क्योंकि आपने दो मॉलिक्यूल दो मॉलिक्यूल ऐसे लिया है, ठीक है। अब देखो यहां वाटर का मॉलिक्यूल क्या जा रहा है, बाहर, तो इसका मतलब पहले प्रोसेस में वाटर का मॉलिक्यूल वापस से क्या जाएगा, अंदर, ठीक है।
अंदर गया वाटर का मॉलिक्यूल बाहर, वाटर का मॉलिक्यूल अंदर, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर, वाटर का मॉलिक्यूल कुछ ही नहीं करना क्योंकि CO2 निकल रही है। तो अगर कुछ करते तो क्या करते, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर, वाटर का मॉलिक्यूल अंदर। यहां करना नहीं है, ये सिर्फ सीक्वेंस बता रहा हूं। वाटर का मॉलिक्यूल बाहर, वाटर का मॉलिक्यूल अंदर, यहां लगाकर एरो का निशान अंदर कर दो। वाटर का मॉलिक्यूल बाहर, वाटर का मॉलिक्यूल अंदर, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर। तो एक सीक्वेंस में चलेगा ये, तो ये रट्टा मारने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल आप यहां से शुरू करो, यहां क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो यहां वाटर का मॉलिक्यूल क्या कर दो, बाहर कर दो। उसके बाद एक नंबर से चलो और वाटर का molecule in out in out in out करते चलो। सिर्फ किसको छोड़ना है, इस CO2 को छोड़ना है जहां CO2 निकल रही है। हाँ, काउंट वहां भी करना है ताकि आपका सीक्वेंस जो है वो गलत ना हो। तो ये था पूरा का पूरा अपना krebs cycle, ठीक है। अगर आपने वो कंपाउंड और वो जो स्टेप बताए हैं वो अच्छे से कर लिए तो इसमें कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अब अपने देखते हैं कि टोटल कितनी एटीपी जो है वो यहां पर बनेगी। मैंने पहले बताया था कि ये साइकिल कितने बार चलेगा, दो बार चलेगा। तो सबसे पहले अपने यहां देख लें तो देखो टू NADH2 बन रहे हैं। जब क्या हुआ था, पायरुविक एसिड का ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन हुआ था और एसिटाइल कोएंजाइम ए बना था। तो मुझे बताओ एक NADH2 से कितने एटीपी बनते हैं, तीन एटीपी। तो दो NADH2 से कितने बनेंगे, टोटल सिक्स एटीपी तो आपकी यहां बनेंगे, ठीक है। अब देखो यहां कोई एटीपी नहीं है, यहां कोई एटीपी नहीं है पहले स्टेप में, तीसरे में नहीं है, चौथे में देखो NADH2 बन रहा है। तो ये NADH2 जो है एक मॉलिक्यूल से एक बार बन रहा है, तो दो मॉलिक्यूल जब एसिटाइल कोएंजाइम आएंगे तो कितने बनेंगे, दो, और दो से यहां से कितनी एटीपी आएगी, छह एटीपी आएगी, ठीक है, क्योंकि एक NADH2 से थ्री बनती है तो दो से छह बनेगी। उसके बाद यहां कुछ नहीं हो रहा, यहां देखिए फिर NAD से क्या बन रहा है, NADH2, तो दो बार में कितने NADH2 बनेंगे, दो बार, तो टोटल कितनी एटीपी आई यहां से, सिक्स एटीपी। यहां देखिए जीडीपी से क्या बन रही है, जीटीपी, और मैंने बताया जीटीपी जो है वो किसके इक्वल है, एक एटीपी के। तो देखो एक बार में एक तो दो बार में दो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहां पर FADH2 बन रहा है और NADH2 से बनते हैं कितने एटीपी, तीन, जबकि FADH2 से बनते हैं कितने एटीपी, दो। ये ETS में बताएंगे क्यों। तो FADH2 कितने बनेंगे, दो, एक बार में एक तो दो बार में दो, और दो से टोटल कितने हो जाएंगे, two into two is equal to four ATP यहां से बनेगी। आगे यहां कोई एटीपी वाला मसला नहीं है, यहां फिर NAD से क्या बन रहा है, NADH2, तो यहां से फिर दो जब NADH2 बनेंगे तो सिक्स एटीपी। तो अब काउंट कर लो, छः छः बारह, दो चौदह, चार अठारह, छः चौबीस। तो krebs cycle में टोटल कितनी एटीपी की फॉर्मेशन होती है? 24 एटीपी की फॉर्मेशन होती है। 24 ये हो गए, ये कितने हैं? 6, तो कितने हो गए? 30। और 8 एटीपी कहाँ थे? ग्लाइकोलाइसिस में। तो टोटल जो है वो 38 एटीपी की फॉर्मेशन होती है Respiration के प्रोसेस में। कहीं कहीं 36 एटीपी भी बनते हैं, वो क्यों बनते हैं वो कल जब अपने ईटीएस करेंगे तो उससे पहले छोटा सा जो है 5-10 मिनट में वो आपको बता देंगे कि 36 एटीपी क्यों लिखा हुआ होता है। तो ये था प्यारे बच्चों आपका krebs cycle. I hope आपको बहुत अच्छे से ये समझ आया होगा। कोई भी इसमें कहीं भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछें। अच्छा एक चीज़ और, आप वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर करा करें अगर आपको अच्छी लगती है तो। अच्छी नहीं लगती तो डिसलाइक करें, ताकि मुझे पता तो चले कि जो मैं नॉलेज आपको देना चाहता हूँ वो आपको नॉलेज मिल भी रही है या नहीं मिल रही। ठीक है, देखो वीडियो बनाने का तभी फायदा है अगर आपको उससे फ़ायदा हो रहा है। तो अगर समझ आए अच्छे से तो लाइक करें, नहीं आए तो डिसलाइक करें। ठीक है स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।